Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज के इस वीडियो में हम लोग newton's rings के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग इसके फुल कॉन्सेप्ट को नोट्स के साथ में, वर्किंग के साथ में, derivation के साथ में स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। सबसे पहले समझते हैं newton ring क्या होता है और ये क्यों आया। newton ring एक फिनोमिना होता है जिसमें हमें interference ऑफ लाइट मिलता है। interference ऑफ लाइट मिलेगा तो क्या मिलेगा? फ्रिंजेस भी मिलेगा। लेकिन यहाँ पे जो फ्रिंजेस का शेप होता है वो कैसा होता है? सर्कुलर शेप होता है। फ्रिंजेस का जो शेप होता है वो सर्कुलर शेप का होता है। अगर इसको आप ध्यान से देखेंगे फ्रिंजेस को तो यहाँ पे ये रिंग की तरह दिखाई दे रहा है कुछ इस तरीके से। इसको सबसे पहले 1666 में न्यूटन ने बताया था, इसीलिए इसका नाम पड़ गया newton rings. यानी कि यहाँ पे पैटर्न के हिसाब से हम नाम बता रहे हैं कि भाई इस experiment का क्या नाम है, newton's rings. अब इसको हम समझते हैं, इसके बेसिक्स को पहले समझते हैं। तो बेसिक्स कुछ इस तरीके से है। हमने एक कॉन्वेक्स लेंस को हम जानते हैं कुछ इस शेप का होता है। अगर हम यहाँ पे बीच से इसको डिवाइड करें तो इसको हम कहेंगे प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस। यहाँ पे हम लोग इस experiment में प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस का यूज़ करते हैं और प्लेन ग्लास प्लेट का। प्लेन ग्लास प्लेट सबसे पहले लेते हैं और उस पर हम प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस को इस तरीके से रख देते हैं। अब यहाँ पे तो देखिए, यहाँ पे टच हो रहा है, ग्लास से हमारा लेंस टच हो रहा है, लेकिन यहाँ पे खाली जगह है, यहाँ पे खाली जगह है। तो ये दोनों जो खाली जगह है वहाँ पे हमारी क्या है, एयर है। इन दोनों जगह पे क्या मौजूद है, एयर मौजूद है। इसीलिए इसको हम एयर फिल्म भी कहते हैं, यहाँ की स्पेस को, यहाँ की स्पेस को, यानी कि thin films भी हम इसको कह सकते हैं। अब जब इस पे लाइट पड़ती है तो रिफ्लेक्शन, हमारा interference जो होगा वो thin film की वजह से होगा, जो टॉपिक हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, यानी उसी टॉपिक पे बेस्ड हमारा newton ring टॉपिक भी है। तो अब देखते हैं कैसे इसमें interference होता है। तो यहाँ पे आप देखिए, जब लाइट हमारी इस तरीके से आती है किसी सोर्स एस से, इस तरीके से जब लाइट आती है तो क्या होती है, हमारी इस वाले सरफेस से रिफ्लेक्ट हो जाती है, इस वाले सरफेस से रिफ्लेक्ट होके चली गई और ज़्यादातर लाइट जो है वो नीचे आ जाती है, यानी ग्लास प्लेट से, ग्लास प्लेट से रिफ्लेक्ट होके जाती है। अब यहाँ पे एक सिंगल सोर्स से दो लाइट रे हमारी निकल चुकी हैं, एक इस बाउंड्री से रिफ्लेक्ट होके गई है और एक नीचे वाली बाउंड्री से रिफ्लेक्ट होके गई है। ये दोनों रे वन और रे टू आपस में क्या कर जाएंगे, इंटरफेयर कर जाएंगे। हम जानते हैं कि भाई लाइट वेव होता है तो ये आपस में इंटरफेयर कर जाएंगे। जब ये इंटरफेयर करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, फ्रिंजेस मिलेगा और उसका शेप सर्कुलर आता है, इसीलिए इसको हम लोग newton rings कहते हैं। अब हम ये भी जानेंगे क्यों सर्कुलर आता है, इसका विड्थ क्या होता है, सारी चीज़ों को जानेंगे। तो देखते हैं सबसे पहले लैब में कैसे experiment को परफॉर्म करते हैं। यहाँ पे तो मैंने आपको सिंपल लैंग्वेज में बताया, लैब में कुछ इस तरीके का experiment किया जाता है। देखिए वही चीज़ है, plane glass plate, plano convex lens हमने लिया है। अब यहाँ पे देखिए हम लोग सोर्स इस तरीके से लेंगे, यहाँ पे सोर्स को लेंगे, एक लेंस लगा देंगे ताकि पैरेलल लाइट आए। क्या है, पैरेलल लाइट आए। और एक ग्लास प्लेट ले लेते हैं जो कि 45 डिग्री, 5 डिग्री पे इंक्लाइंड होता है। हम लोग लैब में इस तरीके से करते हैं experiment को, 45 डिग्री पे, 45 डिग्री पे ये इंक्लाइन है ग्लास प्लेट। अब लाइट यहाँ पे आएगी तो रिफ्लेक्ट होके नीचे आ जाएगी इस तरह से, ये भी रिफ्लेक्ट होके नीचे आ जाएगी। अब रिफ्लेक्ट होके नीचे आई है, इस तरीके से आप डायरेक्शन को दिखा दीजिए, रिफ्लेक्ट होके नीचे आई है। अब यहाँ पे लाइट का कुछ पार्ट ऊपर से रिफ्लेक्ट हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे इस वाली बाउंड्री से, ये ब्लू वाली से, ब्लू वाली से कुछ रिफ्लेक्ट होके ऊपर जाएगा और कुछ इससे पिंक वाले से रिफ्लेक्ट होके ऊपर जाएगा, यानी कि दो, एक रे जो है वो हमारी दो रे में बटेगी। यहाँ पे आप देख नहीं सकते इसको, जैसे इसमें है एक रे से हमारी दो रे में बटी है, वैसे यहाँ पे भी दो रे में बटेगी और यहाँ पे भी क्या होगी, दो रेज में बटेंगी। और ये हम लोग देखेंगे कहाँ पे, माइक्रोस्कोप में, तो हमें सर्कुलर फ्रिंजेस यहाँ पे मिलेगा। इस तरीके का experiment हम लोग करते हैं लैब में, जो कि बहुत ईजी होता है। अब यहाँ पे देखिए जो एयर फिल्म है उसकी थिकनेस जो है वो चेंज हो रही है हर तरफ। जैसे यहाँ पे एयर की थिकनेस कम है, यहाँ पे ज़्यादा है, जैसे जैसे दूर बढ़ रहे हैं वहाँ वहाँ थिकनेस ज़्यादा है। तो अगर लाइट यहाँ पे पड़ रही है तो कुछ अलग तरीके का पैटर्न मिलेगा, एकदम पास में पड़ रही है तो कुछ अलग तरीके का पैटर्न मिलेगा। इस तरीके का हमें experiment newton ring में मिलता है। अब यहाँ पे इसके नोट्स को सबसे पहले आप समझ लिए, बेसिक जब क्लियर होगा तभी आपको समझ में आएगा। मोनोक्रोमेटिक लाइट को हम लोग यूज़ करते हैं सोर्स एस से, एस से यूज़ करते हैं भाई, ठीक है। ये पैरेलल होता है लेंस एल पे, एक लेंस एल को यूज़ करते हैं ताकि पैरेलली लाइट आए हमारी, और ये इंसिडेंट हो किसी ग्लास प्लेट पे जो कि 45 डिग्री पे इंक्लाइंड है, जिससे लाइट हमारी रिफ्लेक्ट होकर नीचे की तरफ आएगी। नीचे की तरफ आएगी तो दो रेज बनेंगे, दोनों रेज आपस में इंटरफेयर करेंगे, हमें interference पैटर्न माइक्रोस्कोप पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप नोट्स को। Plano convex lens placed on a flat glass plate, flat glass plate पे हमारे प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस प्लेस है। Part of light incident on the system is reflected from glass to air boundary. ये जो है हमारा ग्लास टू एयर बाउंड्री है, ये ब्लू वाला जो आप देख सकते हैं, और ये नीचे वाला जो है पिंक वाला वो एयर टू ग्लास बाउंड्री हम लोग कहते हैं, क्योंकि बीच में क्या है, एयर है, बीच में एयर है, तो ये ग्लास टू एयर और ये एयर टू ग्लास बाउंड्री। तो यहाँ पे क्या होगा, और रिमेनिंग लाइट जो होगी, जैसे कुछ पार्ट होगा ऊपर से रिफ्लेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे देखिए ऊपर से रिफ्लेक्ट हो जाएगा, और रिमेनिंग जो होगा वो नीचे से रिफ्लेक्ट होगा। यहाँ पे वही चीज़ यहाँ पे बता रहा हूँ मैं कि क्या हो जाएगा, ग्लास टू एयर बाउंड्री से, और रिमेनिंग जो होगा वो पहले तो नीचे आएगा ट्रांसमिट होके, फिर उसके बाद वो अगेन रिफ्लेक्ट हो जाएगा एयर टू ग्लास बाउंड्री पे। The two rays reflected from the top and bottom, जो टॉप और बॉटम से दो रेज रिफ्लेक्ट हुई हैं वो आपस में क्या करेंगे, इंटरफेयर कर जाएंगे और डार्कनेस और ब्राइटनेस लाएंगे। जब interference होता है तो डार्क और ब्राइट फ्रिंजेस मिलता है हमें। अब ये ब्राइट और डार्क फ्रिंजेस जो है वो हम कैसे बता पाते हैं, पाथ डिफरेंस के वजह से, कि भाई इन दोनों रेज में, इन दोनों रेज में कितना पाथ डिफरेंस है, उसी हिसाब से तो हम बता पाते हैं कि भाई कब डार्क होगा कब ब्राइट होगा। और ये जो है डार्कनेस और ब्राइटनेस वो थिकनेस पे भी डिपेंड करता है फिल्म के, यानी कि अगर यहाँ पे लाइट इंसिडेंट हो रही है तो कुछ और होगा डार्कनेस ब्राइटनेस, यहाँ पे हो रही है, यहाँ पे हो रही है। अगर एकदम बीच में सेंटर पे इंसिडेंट हो रही है, सेंटर पे इंसिडेंट होगी तो हमें डार्क फ्रिंज ही मिलेगा। डार्क क्यों मिलेगा, क्योंकि सेंटर पे थिकनेस जीरो होती है। अभी पता चलेगा जब आप derivation को करेंगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी। यहाँ पे हमने बेसिक को समझा, वर्किंग को समझा, कैसे कैसे सिस्टम होता है, कैसे interference हमको मिलता है और सर्कुलर फ्रिंजेस मिलता है। अब आगे की चीज़ें देखते हैं कि भाई पाथ डिफरेंस पे हमारा डार्कनेस और ब्राइटनेस कैसे डिपेंड होता है। तो पाथ डिफरेंस हम लोग जानते हैं कि पाथ डिफरेंस क्या होता है। पाथ डिफरेंस होता है del A is equal to two mu T cos R. अब पाथ डिफरेंस कैसे निकाला जाता है, हमने thin films के वीडियो में derivation किया था उसका, और wedge shaped film में भी derivation किया था। यहाँ पे आप डायरेक्ट समझ सकते हैं कि पाथ डिफरेंस जो होता है two mu T cos R होता है। अब इसको समझिए कि भाई ये ऐसा क्यों है पाथ डिफरेंस का फॉर्मूला। तो यहाँ पे म्यू जो है वो है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। क्या है? Refractive index of the film. जो फिल्म है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। फिल्म क्या है? यहाँ पे बीच में जो है हमारी गैप है वही क्या है? फिल्म है। टी क्या है? थिकनेस है। ये टी जो है वो थिकनेस है और थिकनेस हर जगह अलग है। यहाँ पे टी की वैल्यू अलग है, यहाँ पे टी की वैल्यू अलग है। ये टी है थिकनेस। अब यहाँ पे आप देखिए ये हमने समझ लिया है। और कॉस आर क्या है? जो रिफ्लेक्ट होके हमारा रे जा रहा है वो है आर. आर जो है हमारा एंगल है रिफ्लेक्शन का, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन का एंगल है ये। तो ये चीज़ आप समझ चुके हैं। म्यू हमारा रिफ्लेक्टिव इंडेक्स है, टी हमारा थिकनेस है यहाँ पे एयर फिल्म का, आर जो है हमारा रिफ्लेक्टिव इंडेक्स है। तो ये चीज़ें हम समझ चुके हैं। अब हम लोग मान लेंगे कि नॉर्मल इंसिडेंस हो रहा है लाइट का। लाइट का नॉर्मल इंसिडेंस हो रहा है मतलब ज़ीरो डिग्री पे। हम लोग मानते हैं कि चलिए ज़ीरो डिग्री पे। नॉर्मल का मतलब यहाँ नाइन्टी नहीं होता ऑप्टिक्स में, नॉर्मल का मतलब ज़ीरो डिग्री पे। अगर ज़ीरो डिग्री पे इंसिडेंस हो रहा है तो भाई आर की जगह पे ज़ीरो रख दीजिए, यानी कॉस ज़ीरो डिग्री बराबर कितना हो जाएगा? वन हो जाएगा हमारा। तो cos R is equal to one हम लोग लिख देंगे यहाँ पे कॉस आर की जगह पे वन। और म्यू की वैल्यू वन होती है क्योंकि एयर है यहाँ पे, यहाँ पे क्या है? एयर, और एयर का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स कितना होता है? वन होता है। तो म्यू की जगह पे वन रख देंगे और कॉस आर की जगह पे भी वन रख देंगे तो टू टी आ जाएगा। ये हमारा क्या है? Path difference. पाथ डिफरेंस आपको समझ में आ गया कि भाई दो रेज के बीच में हमारा कितना पाथ डिफरेंस है, तो टू टी पाथ डिफरेंस है। अब कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव interference का केस लगा देते हैं। तो कंस्ट्रक्टिव interference जब हमारा पाथ डिफरेंस जो है वो two M plus one lambda by two के इक्वल होगा तो कंस्ट्रक्टिव interference होगा, ब्राइट फ्रिंजेस मिलेगा, मैक्सिमम मिलेगा। यहाँ पे M zero one two three होता है। डिस्ट्रक्टिव के लिए हमारा जो पाथ डिफरेंस है वो एम लेमडा के बराबर हो जाएगा। इस तरीके से हमें डार्क फ्रिंजेस मिलेगा और मिनिमा मिलेगा। अब इस तरीके से हमें यहाँ पे मिल रहा है। अब डार्क और ब्राइट कैसे मिलता है ये देखिए, यहाँ पे जो बीच में है वो डार्क है, फिर पिंक वाला हमारा ब्राइट है, फिर बीच में वाइट वाला डार्क है, फिर ब्राइट, फिर डार्क, फिर ब्राइट, इस तरीके से हमें मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए, आपने young double स्लिट पढ़ा था तो कंस्ट्रक्टिव का ये केस होता था और डिस्ट्रक्टिव का ये केस होता था, यानी कि यहाँ पे अपोजिट हो गया है केस। तो केस अपोजिट होने का रीज़न मैं बता देता हूँ सबसे पहले आपको। केस अपोजिट होने का रीज़न ये है क्योंकि यहाँ पे रिफ्लेक्ट होकर लाइट गया इस तरीके से, फिर यहाँ पे एयर से ग्लास, नीचे देखिए आप, एयर से ग्लास में लाइट आया। जब लोअर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी एयर से ग्लास पे आएगा, रिफ्लेक्ट होगा, तो यहाँ पे 180 डिग्री का फेज शिफ्ट हो जाता है। अगर आप हमारी वीडियोस को देखते हैं तो आपको पता होगा, नहीं तो मैं आपको यहाँ पे फिर से बता देता हूँ। लाइट वेव फेज चेंज कर लेता है जब वो रिफ्लेक्ट होता है ऐसे सरफेस से जिसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होता है, तो ग्लास का तो भाई ज़्यादा ही होगा, उससे रिफ्लेक्ट होगा तो 180 डिग्री फेज शिफ्ट हो जाएगा, यानी इस वाले का जो रे टू है इसका फेज शिफ्ट हो जाएगा 180 डिग्री का, और वन का हमारा ऐसा रहेगा, तो वन हमारा कुछ इस तरीके का वेव चलेगा और टू जो है वो इस तरीके का फेज शिफ्ट हो जाएगा। तो फेज शिफ्ट होने के वजह से ही क्या हो जाएगा, कंडीशन जो है कंस्ट्रक्टिव और इंटर डिस्ट्रक्टिव का आपस में बदल जाएगा। तो I hope ये आपको कंडीशन समझ में आया होगा, डार्क फ्रिंज ब्राइट फ्रिंज कब मिलेगा ये भी समझ में आया होगा। अब देखते हैं सर्कुलर फ्रिंज ही क्यों मिलता है हमें Newton ring experiment में, ये हम लोग देखेंगे।
तो यहाँ पे आप लोग देखिए सर्कुलर फ्रिंज, सबसे पहले तो आपको पता चल गया कि भाई सर्कुलर फ्रिंज हमें मिल रहा है। तो यहाँ पे सर्कुलर फ्रिंज मिलने का रीज़न क्या है, तो इसी आप डायग्राम से समझिए कि यहाँ पे, यहाँ पे आप इसको देखिए, हमने थ्री डी में देखिए हर चीज़ थ्री डी में होता है ना लैब में, लाइन थोड़ी ना होती, प्लेट होता है, प्लेट पूरा ऐसे होता है, लेंस हमारा पूरा ऐसे होगा, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस। तो अब इसको समझिए, जब लाइट मान लेते हैं यहाँ पे फॉल कर रहा है, यहाँ पे फॉल कर रहा है तो इसकी थिकनेस जो है यहाँ पे मान लेते हैं टी है, क्या है, टी है, तो इसकी थिकनेस जो है वो चारों तरफ यही होगी, मतलब एक पॉइंट पे भाई देखिए यहाँ पे टी थिकनेस है तो स-, चारों तरफ इसकी थिकनेस क्या होगी, टी होगी। यहाँ पे अगर टी वन थिकनेस है तो चारों तरफ इसकी थिकनेस क्या होगी, टी, टी वन थिकनेस होगी। यानी थिकनेस इस तरीके से राउंड राउंड में है, क्योंकि हमारा सिस्टम ही राउंड राउंड में है, तो थिकनेस हमारी राउंड राउंड में है और ये थिकनेस हर जगह अलग अलग होगी। यहाँ पे थिकनेस अलग होगी, यहाँ पे थिकनेस अलग होगी। थिकनेस मतलब मैं एयर फिल्म की थिकनेस की बात कर रहा हूँ, तो ये राउंड राउंड है, तो राउंड राउंड होने की वजह से थिकनेस ही हमारी राउंड राउंड होगी पूरी। तो लाइट जब गिरेगी इस पर तो पूरा राउंड राउंड रहेगा, तो इसीलिए हमारा जो फ्रिंजेस भी होगा वो राउंड होगा, यानी कि सर्कुलर फ्रिंजेस होगा। अब इसको पढ़िए और समझिए। Thickness of air film at the point of contact is zero, point of contact पे ज़ीरो है ये, और इंक्रीज करता है जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं, as we move outward. The locus of point where the air film has the same thickness, जहाँ पे सेम थिकनेस होगा, मतलब मान लेते हैं यहाँ पे भाई इस, इस पॉइंट पे टी थिकनेस है, अब यहाँ पे हर, हर तरफ थिक सेम थिकनेस होगा, ऐसे गोल गोल घूमोगे, एक चक्कर लगाओगे आप तो सेम थिकनेस होगा। तो इसी वजह से अब आ, इसको हम लोकस कर दें, मतलब सारे पॉइंट को कलेक्ट कर लें तो हमें सर्कल मिलेगा और उसका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो होगा वो उसका सेंटर हो जाएगा। तो हमें इस तरीके से सर्कुलर फ्रिंजेस मिलेगा। अगर यहाँ पे लाइट गिर रही है तो थिकनेस कुछ और होगा, तो एक पैटर्न ये मिल गया। अगर यहाँ पे गिर रही थिकनेस बढ़ गया, थिकनेस बढ़ गया तो भाई फ्रिंजेस का वो भी बढ़ गया। यहाँ पे गिर रही है तो थिकनेस और बढ़ गया, फ्रिंजेस का शेप भी बढ़ गया। इस तरीके का बहुत ही ब्यूटीफुल पैटर्न हमको मिलता है और एक कलर का हमें डार्क, एक ब्राइट, एक डार्क, एक ब्राइट पैटर्न मिलता है अगर हम लोग मोनोक्रोमैटिक लाइट का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं? मोनोक्रोमैटिक, मतलब light of single wavelength, light of single wavelength use करते हैं तो हमें ऐसा पैटर्न मिलता है। लेकिन भाई अगर हम वाइट लाइट का यूज़ करते हैं, यानी कि जो हमारे डेली लाइफ में होता है उसको, तो आपको बहुत ही ब्यूटीफुल अलग-अलग कलर का पैटर्न मिलता है, जैसे VIBGYOR, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, कुछ डिफरेंट डिफरेंट कलर का, क्योंकि white colour consist of seven colours, इस वजह से। तो यहाँ पे आपको क्लियर हो चुका है सर्कुलर फ्रिंजेस। अब हम लोग क्या करेंगे, derivation करेंगे, रेडियस निकालेंगे कि फ्रिंजेस का रेडियस कितना है भाई, सारी चीज़ों को कैलकुलेट करेंगे। और ये Newton ring experiment का यूजफुलनेस क्या है, क्यों पढ़ रहे हैं यहाँ पे, इसको पढ़ने से बेनिफिट ये है कि भाई इसके पैटर्न को देख के आप वेवलेंथ ऑफ लाइट बता दोगे। क्या बता दोगे? वेवलेंथ ऑफ लाइट, कौन सी लाइट इंसिडेंट हुई ये बता देंगे आप, अगर आपने इसके पैटर्न को स्टडी कर लिया। तो चलिए सबसे पहले अब लोग, हम लोग रेडियस निकालते हैं फ्रिंजेस का कि भाई डार्क फ्रिंजेस का हमारे रेडियस क्या-क्या आ रहा है।
तो रेडियस को निकालने के लिए ही हम लोग वैसे ही मान लेंगे experiment वाला जो हमारा था ग्लास प्लेट और ये प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, ये हमने ले लिया। अब इस जो प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है इसका रेडियस are है, तो यहाँ पे आर ले लिया गया है और यहाँ एम से ओ तक ये आर रेडियस है इसकी। समझ में आया? अब मान लेते हैं कि टी थिकनेस पे हमारा काम हो रहा है, टी थिकनेस पे ही हमें यहाँ हमें डार्क फ्रिंज मिल रहा है। आर हमने रेडियस ऑफ कर्वेचर माना है और टी थिकनेस पे हमें डार्क फ्रिंज मिल रहा है, यानी कि पॉइंट क्यू पे हमें डार्क फ्रिंज मिल रहा है। तो पॉइंट क्यू की दूरी क्या हो जाएगी, आर एम हो जाएगी। क्या हो जाएगी, आर एम, ये हमने माना। रेडियस मान लिया है दो और आर एम हमने मान लिया है कि भाई यहाँ पे लाइट इंसिडेंट होगी तो यहाँ पे डार्क फ्रिंज मिलेगा, आर एम हमने उसका मान लिया और टी थिकनेस मान लिया है। अब derivation करते हैं कि रेडियस क्या होगा डार्क फ्रिंज का, यानी रेडियाई मतलब plural, radii of Newton ring भी आप कह सकते हैं। तो ट्रायंगल पी एन एम में आ जाइए, पी एन एम में, पी एन एम में पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। पाइथागोरस थ्योरम कहता है हाइपोटेनस का होल स्क्वायर यानी पी एम का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर यानी P N square plus M N square. तो ये हमने इस ट्रायंगल में लगा दिया है। पी एन की पी एम स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी आर स्क्वायर और पी एन स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी स्मॉल आर एम का स्क्वायर और यहाँ पे एम एन स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी, देखिए यहाँ से यहाँ तक पूरी आर है और ये थिकनेस टी है तो यहाँ पे भी टी होगा, तो क्या हो जाएगा R minus T, M N हो जाएगा, तो यानी आर माइनस टी का होल स्क्वायर। सॉल्व करते हैं R square R M square plus R square plus T square minus two R T, यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगा दिया। फिर यहाँ पे आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा और इसको हम लोग सॉल्व करके लिख सकते हैं R M square is equal to two R T minus T square. इसको इधर शिफ्ट करेंगे, इसको इधर शिफ्ट करेंगे, हमारा ये आ जाएगा। बहुत ही सिंपल है, पाइथागोरस थ्योरम लगाया है। तो ये हमारा आर एम स्क्वायर आया है। अब हम लोग जानते हैं कि ये थिकनेस जो है बहुत कम है compare to radius of the lens, lens के रेडियस से हमारी थिकनेस बहुत कम है, ये हम जानते हैं। तो टू आर टी जो है वो टी स्क्वायर से बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, तो यहाँ पे टी स्क्वायर को हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो हम लोग लिख सकते हैं R M square is equal to two R T, यानी हमें क्या पता चल गया रेडियस ऑफ फ्रिंजेस। ये देखिए फ्रिंजेस यहाँ से यहाँ तक है, हमने बताया था पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट ही सेंटर होता है सबका। अगर यहाँ पे लाइट गिरती तो यहाँ से रेडियस चालू हो जाता है, यहाँ पे लाइट गिरती यहाँ से रेडियस चालू हो जाता है। तो ये हमारा रेडियस निकल के आ गया R M square is equal to two R T. R M square अभी आया है। अब डार्कनेस का कंडीशन क्या होता है, two T is equal to M lambda, ये हम लोग जानते हैं कि भाई डार्कनेस का कंडीशन यहाँ से भी जानते हैं डिस्ट्रक्टिव interference का, तो two T is equal to M lambda हम लोग लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए R M square is equal to, इस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे, यहाँ पे T is equal to M lambda by two लगा देंगे, टी की जगह पे M lambda by two put करेंगे तो R M square is equal to two R और टी की जगह पे एम लेमडा बाई टू रख देंगे, टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, R M square is equal to M lambda R आ जाएगा, R M is equal to आ जाएगा under root M lambda R, और एम की वैल्यू कितनी होती है zero one two three four आपको पता है, लेकिन जीरो यहाँ पे नहीं लेंगे, वन टू थ्री फोर से रखना चालू करेंगे क्योंकि जीरो पे तो हमें डार्क मिल ही रहा है, हम तो जानते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे, तो वन टू थ्री फोर ऐसे हमने ले लिया। तो ये हमने रेडियस निकाल लिया है newton ring का। अब डायमीटर भी निकाल लेते हैं, तो रेडियस निकाला है तो कुछ वैल्यू भी कैलकुलेट करते हैं। तो वैल्यू कैसे, M equal to one two three R रखेंगे, आर वन निकालेंगे, are to निकालेंगे, एम के जगह पे केवल वैल्यू पुट करते जाएंगे, R one R two R three आ जाएगा। यहाँ से हमें सिंपली हम कह सकते हैं कि रिलेशन हमको मिल रहा है कि ये वेवलेंथ के रूट के प्रोपोर्शनल होता है, वेवलेंथ के रूट के प्रोपोर्शनल, यानी वेवलेंथ बढ़ाएंगे तो आपका ये क्या होगा, फ्रिंजेस का रेडियस बढ़ता जाएगा। ये चीज़ आप यहाँ पे समझिए, radius of M dark, dark ring is proportional to under root of wavelength. अब डायमीटर भी निकाल लेते हैं, फिर डायमीटर को समझते हैं। डायमीटर क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा रेडियस का, तो D M is equal to two R M हो जाएगा। तो D M is equal to, यहाँ पे देखिए एक फार्मूला हमारा ये है, R M is equal to under root two R T, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ R M is equal to under root two R T, ये तो D M is equal to हो जाएगा two under root two R T, और यहाँ पे D M is equal to एक फार्मूला हमारा और है आर एम का, तो यहाँ पे हो जाएगा two under root M lambda R. तो ये दो फार्मूले हमारे रिंग के डायमीटर के बने हैं। अब रिंग के डायमीटर से फ्रिंजेस को चलिए समझते हैं कि फ्रिंजेस किस पैटर्न पे आएगा। तो स्पेसिंग बिटवीन फ्रिंजेस, यहाँ पे मैंने आपको फ्रिंजेस का शेप दिखाया था राउंड राउंड करके, तो राउंड राउंड शेप जो है यहाँ पे मैं बना दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखिए ये हमारा डायमीटर आया है। अब एम की वैल्यू आप रखिए, तो एम की वैल्यू हमने रखी तो यहाँ पे टू, टू यहाँ पे रखी वन तो लेमडा are, फिर टू रखेंगे तो two lambda R, three lambda R, four lambda R. तो अंडर रूट टू को हम सॉल्व करेंगे तो वन पॉइंट फोर होता है, under root three one point seven होती है वैल्यू, फोर की अंडर रूट फोर की वैल्यू टू होती है। यहाँ पे इसका समथिंग आ जाएगा two point eight into this term, और यहाँ पे आ जाएगा three point four into this term, यहाँ पे आ जाएगा फोर इंटू this term. ये तो यहाँ पे देखिए कितने का गैप है, टू पॉइंट एट से थ्री, थ्री पॉइंट फोर तक कितने का गैप है, यानी टू और ये सिक्स, यहाँ पे भी सिक्स, लेकिन धीरे धीरे ये गैप कम होता जाएगा। जैसे जैसे हम एम की वैल्यू को बढ़ाते जाएंगे रिंग जो है हमारा क्लोजर होता जाएगा। धीरे धीरे क्या होता है, पहले हमारे रिंग जो है वो दूर दूर हैं, ऐसे दूर दूर रहेंगे रिंग, लेकिन जैसे जैसे हम एम की वैल्यू बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे रिंग क्या होगा, पास पास आ जाएगा। तो इस तरीके का पैटर्न हमको मिलता है यहाँ पे। अब देखिए हमें वेवलेंथ ऑफ लाइट कैसे पता चल जाएगा newton ring के हेल्प से, newton ring के experiment से। यहाँ पे देखिए अगर हमें डायमीटर पता है तो वेवलेंथ ऑफ the light भी बता सकते हैं एक तरीके से। तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट है newton ring के experiment को पढ़ने से। और newton ring के experiment में यहाँ पे आप फ्रिंजेस को देखिए, फ्रिंजेस जैसे जैसे हम दूर बढ़ेंगे वैसे वैसे फ्रिंजेस और पास आ जाएंगे, और क्या आ जाएंगे, पास आ जाएंगे। तो इसको आप बहुत अच्छे से ऐसे ड्रॉ करेंगे इस तरीके से। तो I hope ये चीज़ें आपको समझ में आएंगे, derivation समझ में आएगा। newton ring का बहुत यूजफुलनेस है, यानी wavelength of light, refractive index of light भी बता सकते हैं इसके पैटर्न को देख के। ये सारी चीज़ें हम कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको अच्छे से क्लियर होगा। इस वीडियो में इतना रखते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.